नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि diziliv tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, diziliv tablet को कैसे लेना चाहिए और diziliv tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि diziliv tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। डिज़िलिव एक ब्रांड नेम है। diziliv tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। diziliv tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिनार्जिन 20 एमजी और डाइमेनहाइड्रिनेट 40 एमजी होता है। diziliv tablet का उपयोग चक्कर आने की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा diziliv tablet का उपयोग सफर में जी मिचलाना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि समस्याओं को रोकने के लिए या ठीक करने के लिए भी diziliv tablet का उपयोग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में diziliv tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में diziliv tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, सिरदर्द होना, नींद ज़्यादा आना, मुंह में सूखापन होना, पेट में दर्द होना और पेट में बेचैनी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि diziliv tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। diziliv tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर diziliv tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। यदि आप सफर में चक्कर आना, जी मिचलाना या उल्टी आने की समस्या को रोकने के लिए diziliv tablet को लेते हैं तो diziliv tablet को सफर में जाने से दो घंटे पहले लेना रिकमेंडेड होता है। diziliv tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको diziliv tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि diziliv tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। diziliv tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और diziliv tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि diziliv tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद ज्यादा आ सकती है। पार्किंसंस डिजीज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर diziliv tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना diziliv tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए diziliv tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को diziliv tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका diziliv tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।